नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं prakash sir hindi. दोस्तों, इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं BA part first year examination 2023 पर faculty of art BA part first year का Hindi Literature सेकंड द्वितीय प्रश्न पत्र है, उपन्यास और कहानी से संबंधित है। दोस्तों, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर लें। अपने कॉन्टैक्ट में जितने भी अन्य जो विद्यार्थी हैं कॉलेज के, उनके पास आप इस वीडियो को टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से अवश्य भेजें, क्योंकि दोस्तों जो 2023 में Hindi Literature का सेकंड पेपर उपन्यास और कहानी से संबंधित पेपर हुआ है, इस पेपर के आधार पर आगे 2024 में, 2025 में आगे जो पेपर होंगे वो भी इन्हीं के आधार पर प्रश्न बनते हैं। तो आप इन प्रश्नों का जो पिछले सालों में पेपर हुए हैं उनको ध्यान में रखते हुए आगे तैयारी करें तो बेहतर तैयारी आपकी होगी, अपने दोस्तों की भी होगी। कुछ दिशा निर्देश यहाँ पर दिए गए हैं और यहाँ पर प्रश्न है। फर्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित अवतरणों की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पहला जो प्रश्न है उसमें क पॉइंट दे रखा है, यहाँ पर ये गद्यांश दे रखा है और अथवा में भी दूसरा गद्यांश भी दे रखा है। तो दोस्तों पहले प्रश्न में यहाँ पर चार गद्यांश हैं और हर गद्यांश आपके 10 अंक का। इस प्रकार से जो पहला क्वेश्चन है वो आपके 40 अंक का है, जहां पर कि सप्रसंग व्याख्या करवा रहा है। सप्रसंग व्याख्या में हमें क्या करना पड़ता है दोस्तों, सबसे पहले हमारे को शब्दार्थ लिखने पड़ते हैं। जो भी यहाँ पर इस गद्यांश में शब्दार्थ दे रखे हैं, शब्दार्थ लिखने पड़ते हैं, शब्द और उनका अर्थ। इसके बाद में हमें सप्रसंग व्याख्या करनी पड़ती, सप्रसंग। इसके बाद में हमें प्रसंग लिखना पड़ता है। सबसे पहले तो हमें शब्दार्थ लिखना पड़ता है, शब्द और उसका अर्थ। इसके बाद में हमें प्रसंग लिखना पड़ता है और प्रसंग के बाद में हमें जो गद्यांश दे रखा है उसकी व्याख्या करनी पड़ती है और व्याख्या के बाद में हमें विशेष लिखना पड़ता है। इस प्रकार से यदि हम करते हैं तो बहुत अच्छे अंक हमारे को मिल जाते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन है, इस पहले क्वेश्चन में ही आपको क ख ग घ यानी चार गद्यांश देखने को मिलेंगे। हर गद्यांश यहाँ पर 10 अंक का है। इस प्रकार से पहला जो क्वेश्चन है जिसमें चार सप्रसंग व्याख्या करवा रहा है, ये 40 अंक का मैटर है। तो यहाँ पर जो क दे रखा है, इस क में दो गद्यांश हैं, पहला गद्यांश है, दूसरा गद्यांश है, अथवा में दे रखा है। या तो आप ये करिए या फिर आप सेकंड वाला ये कर लीजिए। तो पहले क्वेश्चन का ही ख दे रखा है, ख दे रखा है जो कि आपकी पाठ्य पुस्तक से ही है। ये ख दे रखा है, आप या तो इसको कर लीजिए या फिर इसके अथवा के अंदर दूसरी जो गद्यांश दे रखा है इसकी आप सप्रसंग व्याख्या कर लीजिए। 10 नंबर का ये क्वेश्चन है। आप इसको पढ़ सकते हैं और अपनी पाठ्य पुस्तक में देख सकते हैं कि किस प्रकार से कहाँ से गद्यांश उठाता है और उनकी व्याख्या करवाता है। आगे है ग। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं जो ग है यहाँ पर भी अथवा के अंदर दे रखा है। आप इस गद्यांश को कर सकते हैं या फिर उसको नहीं करते हैं तो आप इस गद्यांश को भी कर सकते हैं। ये भी 10 अंक का सप्रसंग व्याख्या करवा रहे हैं। यहाँ पर आप अपनी पाठ्य पुस्तक में इनको देखें कि कहाँ से गद्यांश पेपर में पूछा जाता है, लिया जाता है। इसके आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन में जो चौथी सप्रसंग व्याख्या गद्यांश है आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये गद्यांश है अथवा में दे रखा है। आप ये करते हैं तो ठीक, वरना फिर इसको कर लीजिए। 10 अंक की ये सप्रसंग व्याख्या करवा रहा है। इसके आगे बढ़ते हैं इसी पेपर के सेकंड क्वेश्चन पर। दूसरा प्रश्न है, उपन्यास के तत्वों के आधार पर ग्लोबल गांव की देवता उपन्यास की समीक्षा कीजिए। ये 15 अंक का प्रश्न है। यदि इस प्रश्न को आप नहीं करते तो यहाँ पर अथवा में दूसरा प्रश्न दे रखा है, ग्लोबल गांव के देवता उपन्यास में चित्रित असुर आदिवासियों की जीवन संघर्ष एवं संस्कृति पर प्रकाश डालिए। दोनों में से एक क्वेश्चन आपको यहाँ पर करना पड़ेगा और 15 अंक का ये प्रश्न है। तीसरा प्रश्न है, जयशंकर प्रसाद कृत पुरस्कार कहानी की मूल संवेदना पर विचार कीजिए। 15 अंक का क्वेश्चन है, अथवा में दे रखा है। ये प्रश्न नहीं करते हैं तो दूसरा प्रश्न इसके नीचे अथवा में दे रखा है, कृष्णा सोबती की कहानी सिक्का बदल गया का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। दोनों में से एक प्रश्न आप कर सकते हैं। चौथा प्रश्न है, हिंदी उपन्यास के उद्भव एवं विकास पर एक निबंध लिखिए। ये नहीं करते तो अथवा में दूसरा प्रश्न है, विभिन्न कहानी आंदोलन के आलोक में हिंदी कहानी के विकास पर विचार कीजिए। 15 नंबर का क्वेश्चन है। दोनों प्रश्नों में से आप एक प्रश्न यहाँ पर कर सकते हैं। और इस पेपर का अंतिम प्रश्न है पांचवा प्रश्न, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर टिप्पणी लिखिए। दो विषय हैं, दो विषयों पर टिप्पणी लिखिए। यहाँ पर चार विषय दे रखे हैं, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। इन चार में से किसी दो विषय के ऊपर आपको टिप्पणी लिखनी है और एक टिप्पणी 7.5 अंक की है। इस प्रकार से आपको दो पर टिप्पणी लिखनी है और 15 नंबर का क्वेश्चन है। पहली टिप्पणी है, उसने कहा था कहानी की मूल संवेदना लिखिए। पर्दा कहानी में चित्रित समस्या लिखिए। यही सच है कहानी में प्रेम त्रिकोण क्या है, इसके ऊपर टिप्पणी लिखिए। और चौथा है प्रेमचंद की कहानी कला। यानी चार यहाँ पर टिप्पणी दी गई है। इन चार टिप्पणियों में से आप दो पर टिप्पणी लिखिए और दो पर टिप्पणी यदि आप लिखते हैं तो यहाँ पर ये दो टिप्पणी 15 अंक की है। तो दोस्तों ये राजस्थान यूनिवर्सिटी का पेपर था जो कि 2023 में संपन्न हुआ, BA part first year का Hindi Literature सेकंड द्वितीय प्रश्न पत्र है, उपन्यास एवं कहानी से संबंधित। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर लें। अपने जितने भी दोस्त हैं जो कि कॉलेज में अध्ययनरत हैं उनके पास आप वीडियो को टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से अवश्य शेयर करें। धन्यवाद।